बिहार में अगर आपने राजगीर नहीं घूमा तो फिर क्या घूमा, और अगर राजगीर नहीं घूमा तो अब घूम लीजिए। इसलिए क्योंकि अब स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है। जी हाँ, अगर आप अगर अभी तक राजगीर नहीं गए हैं तो अब आप आसानी से राजगीर के सैर कर पाएंगे, क्योंकि स्पेशल ट्रेन अब पटना से राजगीर के लिए चलाई जा रही है। आपको बता दें कि त्योहारों को देखते हुए ये नई शुरुआत की गई है। उसके बाद अब पर्यटकों को राजगीर जाने के लिए इंतजार नहीं करना होगा, क्योंकि सुबह के वक्त ये ट्रेन राजगीर जाएगी और शाम के वक्त राजगीर से वापस पटना चली आएगी। इसके साथ साथ एक और अच्छी खबर ये है कि बिहार से पास के ही राज्य उत्तर प्रदेश के बनारस में भी लोग घूमने खूब जाते हैं। पहले पटना से बनारस के लिए ट्रेन थी, तो अगर भागलपुर के किसी व्यक्ति को बनारस जाना होता था तो पहले वो पटना आता था और फिर यहाँ से होकर या फिर कोई और ऐसी ट्रेन देखता था जो कि भागलपुर होकर बनारस की ओर जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब भागलपुर से होकर स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी जो बनारस भी जाएगी। कुल मिलाकर बात यही है कि अब त्योहारी सीजन में आपको कहीं घूमने जाना है तो उसके लिए ज़्यादा सोचना नहीं है। तो ट्रेन किस रूट से चलेगी, क्या समय होगा, ये सब कुछ आपको हम बताएंगे। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। त्यौहार में अगर आप भी कहीं घूमना चाहते हैं, कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं या फिर कहीं दूसरे राज्य ही नहीं बल्कि बिहार के ही गया या राजगीर जाना चाहते हैं, तो आपको बता दें कि पहले आपको बस का सहारा लेना होता था, लेकिन अब ये नहीं होगा। अब पटना जंक्शन से स्पेशल ट्रेन त्यौहार को देखते हुए राजगीर के लिए चलाई जा रही है। एक तो इससे पर्यटकों के लिए आसानी हो जाएगी और दूसरा कि उनका जो समय है वो भी बचेगा। उसके साथ साथ वो एक ही दिन में राजगीर भी जा सकते हैं और वापस पटना भी आ सकते हैं। यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर पटना और राजगीर के बीच इस स्पेशल ट्रेन के परिचालन की शुरुआत हो चुकी है। स्पेशल ट्रेन पटना और राजगीर के बीच तीन अक्टूबर से शुरू की गई है। खासकर फेस्टिव सीजन को देखते हुए ये नई शुरुआत रेलवे के द्वारा की गई है, जिसे फेस्टिव सीजन के बाद बंद कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि अगले आदेश तक हर रोज इसे चलाया जाएगा। मतलब साफ है कि आपको अब हफ्ते में जब भी राजगीर जाने का मन करे आप जा सकते हैं और उसी दिन वापस पटना भी आ सकते हैं। बाकी इससे पहले भी रेलवे ने फेस्टिव सीजन के लिए कई रूट्स के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने का आदेश दिया है, लेकिन अब जो पटना जंक्शन से राजगीर के लिए स्पेशल ट्रेन की शुरुआत हुई है तो लोग इससे काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, क्योंकि लोग चाहते थे राजगीर जाना, लेकिन ज़्यादातर लोग ट्रेन का सहारा लेते हैं और ट्रेन हर वक्त राजगीर नहीं जाती है, हर रोज़ नहीं जाती थी, जिससे लोगों को परेशानी होती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आपको बता दें ट्रेन संख्या शून्य तीन दो पाँच शून्य Patna-Rajgir स्पेशल ट्रेन हर रोज सुबह नौ बीस में पटना जंक्शन से खुलेगी, नौ अट्ठाईस में राजेंद्र नगर पहुंचेगी और उसके बाद नौ छत्तीस में गुलजार बाग होते हुए नौ तैंतालीस में पटना सिटी और फिर नौ पचपन में फतुहा पहुंचेगी। इसके साथ साथ आगे बढ़ते हुए ये ट्रेन दस बजकर पाँच मिनट में खुसरूपुर जाएगी और उसके बाद वहां से जब शुरू होगी तो ग्यारह चौदह में करौटा पहुंचेगी। दस अड़तीस में बख्तियारपुर होते हुए ग्यारह तेरह में बिहार शरीफ और फिर ग्यारह सत्ताईस में नालंदा रुकते हुए बारह बीस में जाकर राजगीर पहुंचेगी। मतलब साफ है कि नौ बीस में जिस ट्रेन पर आप बैठेंगे उसे आप बारह बजकर बीस मिनट में राजगीर में उतर सकते हैं। इसके साथ साथ वापसी भी कुछ इसी तरह है कि ट्रेन नंबर शून्य तीन दो चार नौ राजगीर पटना स्पेशल ट्रेन जो कि राजगीर से होते हुए पटना को आएगी, ये राजगीर से तीन बजकर दस मिनट में खुलेगी। वहीं रूट होते हुए छह बजकर बीस मिनट पे ये पटना जंक्शन पहुंचेगी। और उस तरीके से अब आपको पटना से राजगीर जाना हो या राजगीर से पटना आना हो, एकदम आसान हो गया है। समय भी कम लग रहा है और हर रोज ये इस ट्रेन की आवाजाही के कारण आप कभी भी प्लान बनाकर राजगीर घूमने जा सकते हैं पटना से। तो अब आते हैं हम राज्य के बाहर घूमने जाने वालों के लिए जो खुशखबरी सामने आई है वो लेकर। तो बात यह है कि अगर आपको भागलपुर से बनारस जाना हो तो उसके लिए अब सीधे एक स्पेशल ट्रेन चलाई जा सकती है। अब जल्द ही जनशताब्दी एक्सप्रेस भागलपुर से होकर बनारस को जाएगी। उसको लेकर अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन ये प्रस्ताव रखा जाएगा और अगर उस पर मंजूरी मिल जाती है तो आपको अगर बनारस जाना है और अगर आप रहते हैं भागलपुर में तो आपके लिए और भी ज़्यादा ये आसान हो सकता है सफ़र। बाकी रेलवे अपने यात्रियों का ध्यान रखते हुए हमेशा ऐसी नई नई सुविधा लेकर हाजिर रहता है, जिससे कि रेलवे की मांग जो है वो दिन ब दिन बढ़ते ही जा रही है। पहले के मुकाबले अब समय भी कम लगता है और सफ़र भी सुहावना हो जाता है। बाकी फिलहाल खबर यही है कि अगर आप पटना से राजगीर जाना चाहते हैं तो ट्रेन की शुरुआत हो चुकी है। ये स्पेशल ट्रेन त्योहारी सीजन में ही चलाया जाएगा। दो से तीन महीने के बाद इस ट्रेन की आवाजाही पर रोक लग सकती है, इसलिए आप इस दो से तीन महीने में जाइए और राजगीर घूमिए और उसी दिन वापस पटना आ जाइए। बाकी से जुड़ी कोई नई अपडेट सामने आती है तो उस जानकारी को आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।